दोस्तों, elementary Grade Examination के geometry में आज हम देखेंगे part 6। Question number 16, to construct a regular pentagon with the one of its side being given. प्रश्न क्रमांक सोळा एक, एक बाजू दिली असता नियमित पंचकोन काढणे। ए बी 5 सेंटीमीटर। तो दोस्तों, सबसे पहले 5 सेंटीमीटर का हमें यहाँ पर लाइन बनाना है और फिर उसे ए बी ये लाइन हमने यहाँ पर बनाया। मोर देन हाफ डिस्टेंस लेकर हमें दोनों साइड में आर्क बनाना है। जो बाइसेक्ट करने का हमारा प्रोसेस है वही प्रोसेस हमें यहाँ पर यूज़ करना है। रेषेला दुभागने। अब सेंटर से बी तक का डिस्टेंस लेकर हमें यहाँ सेमी सर्कल बनाना है और सेमी सर्कल बनाने के बाद फिर ए बी इतना डिस्टेंस लेकर बी पे पॉइंट रखते हुए एक आर्क बनाना है। अब यहाँ पर हमें जो पॉइंट मिला और नीचे भी सेमी सर्कल बनाने के टाइम पे हमें जो सेंटर पॉइंट मिला, इनको नाम करना है। जैसे कि हमने जो सेमी सर्कल का पॉइंट है उसे 4 और जो ऊपर का पॉइंट मिला उसे 6 नाम दिया, और ये जो 4 और 6 के बीच का डिस्टेंस है इसे हमें भी बाइसेक्ट करना है। बाइसेक्ट करने का प्रोसेस जो हमारा हमेशा का था वही प्रोसेस हमें यहाँ पर यूज़ करना है। अब ये जो दोनों पॉइंट मिले हैं इन्हें हमें जोड़ना है और इस तरह फिर से हमें और एक पॉइंट मिला जिसे हम नाम देंगे 5। अब ये जो 5 पॉइंट है, ये 5 पॉइंट से लेके ये तक का जो डिस्टेंस है वो लेकर हमें यहाँ पर सर्कल बनाना है। तो इस तरह ये सर्कल यहाँ पर बनेगा। अब ए बी इतना डिस्टेंस राउंडर में लेके सर्कल पे बी पॉइंट से हमें आर्क बनाने हैं। अब ये जो आर्क हम बनाने जा रहे हैं इससे ये जो Pentagon है ये बनेगा। अब यहाँ पर ये जो पॉइंट हमने आर्क बनाए, इन सभी आर्क को हमें जोड़ना है। अब इस तरह यह आर्क जोड़ने के बाद अभी ये जो सभी 5 पॉइंट्स आए हुए हैं सभी को हमें नेमिंग करना है और इस तरह हमारा Pentagon पंचकोण रेडी हो गया। Question number 16 2, to construct a regular heptagon with one of its side given. प्रश्न क्रमांक सोळा दोन, एक बाजू दिली असता नियमित सप्तकोन काढणे। ए बी 5 सेंटीमीटर। तो दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ पर 5 सेंटीमीटर का एक लाइन बनाना है। अब इन लाइन को हमें नेमिंग करना है और जो प्रोसेस हमने इससे पहले किया था, लाइन को बाइसेक्ट करना, रेशा दुभागने, तो ये हमें यहाँ पर करना है। तो ये जो ए बी लाइन है, इस ए बी लाइन को मोर देन हाफ डिस्टेंस लेकर हमें बाइसेक्ट करना है। दोनों साइड से आर्क बनाना है और इस तरह यहाँ पर हमें ये दो पॉइंट मिले और इन दोनों पॉइंट को जोड़कर ये लाइन हमारा बाइसेक्ट हो जाएगा। अब जो प्रोसेस हमने Pentagon के लिए किया था, वहाँ पर जैसे सेंटर से अभी हमने ये तक का डिस्टेंस लिया और यहाँ पर हमने क्या बनाया, सेमी सर्कल बनाया। अब यहाँ पर ये जो पॉइंट हमें मिल रहा है, इस पॉइंट को उसी तरह हमें यहाँ पर 4 नंबर देना है, फिर ये भी इतना डिस्टेंस लेना है, फिर बी तक राउंडर को रख के आर्क बनाना है। अब यहाँ पर हमें मिल जाएगा 0.6। अब ये पॉइंट, अभी ये जो है इन दोनों को फिर से यहाँ पर ये जो डिस्टेंस है, ये बीच का डिस्टेंस, इसे भी हमें फिर से उसी तरह बाइसेक्ट करना है जैसा हमने Pentagon के लिए किया था। अब यहाँ पर ये लाइन को हमें जोड़ना है और ये जो सेंटर पॉइंट आएगा इसे हमें नाम देना है 5। ऊपर का है 6 और अभी जो सेंटर पॉइंट मिल रहा है हमें ये है 5। अब हमें 4 टू 5 का जो डिस्टेंस है वो लेके 6 पॉइंट पे रख के ऊपर की तरफ आर्क बनाना है। अब ये आर्क क्यों बनाने हैं, अगर आपको 7 पार्ट बनाना है तो देखो 7, 8 और 9, तो मतलब जितने पार्ट आपको बनाना है फिर 7 पे रख के, 8 पे रख के या 9 पे रख के आपको ए तक का डिस्टेंस लेकर यहाँ पर सर्कल बनाना होगा।
और ये सर्कल बनाने के बाद फिर यहाँ पर ये जो पार्ट है ए बी, ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस लेके जैसे हमने पेंटागन बनाया था, पेंटागन के लिए हमने आर्क बनाए थे सर्कल के ऊपर, सेम उसी तरह यहाँ पर भी हमें आर्क बनाने हैं। अगर आपको वहाँ पर एग्जाम में 8 पॉइंट, अ, पार्ट बनाने के लिए आया तो आप यहाँ पर सेम प्रोसेस यूज़ करके आप कर सकते हो, 9 पार्ट के लिए भी आप कर सकते हो। तो इस तरह ये जो साइड हमने आर्क बनाए थे, ये सभी आर्क को हमें जोड़ना है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। प्रोसेस आसान है, थोड़ा ध्यान देके अगर हम करते हैं तो हम इजीली ये बना सकते हैं। इस तरह ये heptagon यहाँ पर तैयार हो गया। आपला सप्तकोन हा या ठिकाणी तयार झालेला आहे। मिलते हैं अगले वीडियो में।